हेलो बच्चों, आपका हमारी Atma Academy चैनल में स्वागत है। हम बात कर रहे थे Gauss Theorem की। इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको Gauss Theorem का जो फंडामेंटल जो स्टार्टिंग है उसकी पहली चीज़ हमने बताई थी आपको Area vector. Area vector बताया था कि area is a vector quantity और उसकी जो डायरेक्शन होती है वो किसी भी सरफेस के परपेंडिकुलर नॉर्मली आउटवर्ड होती है, ठीक है। इसके बाद हमने बताया था solid angle, solid angle, solid angle बताया था और एक बताया था electric flux. ये तीन चीजें हमने इसके पहले वाले वीडियो में डिस्कस की थी। हम इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, उसको देख लीजिएगा, और आई बटन में उसको हम दिखा देंगे, उसमें चेक कर लीजिएगा, उसको देखना बहुत ज़रूरी है। आज हम बात करने जा रहे हैं Gauss Theorem की, डायरेक्ट Gauss Theorem की बात करने जा रहे हैं, जरा ध्यान से समझिएगा। देखिए, सबसे पहले तो आता है यहां पर electric flux. थोड़ा सा कंसेप्ट बताएंगे electric flux क्या होता है। Electric flux यानी कोई चार्ज होता है वो अपने चारों ओर एक फील्ड क्रिएट करता है जिसको कि इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं। उसकी डायरेक्शन आपने पढ़ी है प्लस से दूर माइनस की ओर। तो जब मान लीजिए इलेक्ट्रिक लाइंस हैं और कोई भी सरफेस इस प्रकार से कोई भी सरफेस यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा हुआ है, मान लिया ऐसे इलेक्ट्रिक लाइंस हैं, तो जो नंबर ऑफ लाइंस इस सरफेस से गुजरेंगी उसको electric flux कहते हैं, ठीक है। जैसे मान लिया कोई आदमी मुंह खोल के ऐसे खड़ा हो जाए ऐसे आ, और आप एक झाड़ू ले लीजिए सींक वाली और उसके मुंह में घुसेड़ दीजिए, तो जितने सींकें उसके मुंह के अंदर घुसड़े घुसेंगी वो होगा झाड़ू फ्लक्स। जितना मुंह ज्यादा खोलेगा आ ज्यादा झाड़ू किसी के जाएंगी, कम खोलेगा तो कम जाएंगी। यानी कि ये फ्लक्स किस पर डिपेंड करता है, एरिया पर। मान लिया सीके बहुत डेंस है, बहुत घनी है तो ज्यादा सीके जाएंगी, बहुत दूर दूर है तो कम जाएंगी। यानी किस पर डिपेंड करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड के इंटेंसिटी पे डिपेंड करता है। ये झाड़ू वाला एग्जाम्पल आपके समझने के लिए एग्जाम में मत लिखिएगा। तो अगर माने कोई छोटा सा सरफेस एरिया आप ले लें और हम मान लें कि ये सरफेस एरिया जो डीएस है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ थीटा एंगल बनाता है, तो छोटे से सरफेस से जो फ्लक्स गुजरता है वो ई डॉट डीएस होता है, ये याद रखना पड़ेगा आपको। और जब टोटल फ्लक्स निकालेंगे तो इसको हम इंटीग्रेट कर देंगे, क्योंकि ये ओपन सरफेस है, इस प्रकार से एक शीट रखी हुई है तो इसको सरफेस इंटीग्रल लिखेंगे, और अगर यही क्लोज होता है कोई स्फीयर टाइप का तो उसको हम क्लोज इंटीग्रल लिखते हैं, और इसको हम लिखते हैं फ्लक्स फाई, और इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए ई का इस्तेमाल करते हैं। तो ये हमने electric flux आपको बताया था। अब गॉस साहब ने इसको एक थ्योरम दी, बहुत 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 इंपॉर्टेंट थ्योरम है गॉस की, बहुत ध्यान से पढ़िएगा Gauss Theorem को।
गॉस साहब ने एक थ्योरम दी, उन्होंने कहा कि अगर कोई मान लिया इलेक्ट्रिक चार्ज है कोई, और वो चार्ज, Gauss Theorem स्टेटमेंट लिखा हुआ है, हेडिंग पड़ी हुई है, उन्होंने कहा अगर कोई चार्ज मान लिया रखा हुआ है, मैं प्लस क्यू ले लेता हूं, माइनस भी हो सकता है, किसी सरफेस के अंदर रखा हुआ है, मान लिया कोई सरफेस इस प्रकार से है और गॉस के हिसाब से अगर इसके अंदर कोई चार्ज रखा हुआ है तो सिंपल सी बात है, इससे इलेक्ट्रिक लाइंस ऐसे गुजरेंगी, नहीं गुजरेंगी, चारों तरफ गुजरेंगी, और ये सभी लाइंस इस सरफेस को जाके टच करेंगी। तो हम कहेंगे कि flux is linked with this surface, link हो गया, L I N K, link होना, ठीक है। फ्लक्स जो इलेक्ट्रिक लाइंस है इसको लिंक कर रही है, तो ये electric flux इसको लिंक कर रहा है। अब इलेक्ट्रिक लाइंस बाहर भी निकलेंगी, अलग की बात है। तो उन्होंने कहा ये जो फ्लक्स है ना फाई ई, वो कितना है? उन्होंने कहा कि जिसको कि आप close integral E dot D S कहते हैं, वो one upon epsilon naught times of Q होता है। तो गॉस ने क्या कहा, if any charge is placed inside a closed surface, closed surface, सबसे पहली चीज है सरफेस क्लोज होना चाहिए चारों तरफ से, कहीं से ओपन ना हो। क्लोज सरफेस का मतलब ये हुआ कि अगर आपने कोई फुटबॉल ले लिया है और यहां पे उसमें छेद कर दिया आपने, तो दिस इज नॉट क्लोज्ड, तो here Gauss theorem is not applicable. पूरा ये बंद होना चाहिए, ठीक है, कहीं से भी खुला नहीं होना चाहिए, यानी अंदर और बाहर के दो अलग-अलग सरफेस होने चाहिए, अंदर अलग सिस्टम, बाहर अलग सिस्टम। तो उन्होंने कहा अगर किसी क्लोज सरफेस के अंदर कोई इलेक्ट्रिक चार्ज रखा हुआ है तो जो उस सरफेस से इलेक्ट्रिक फील्ड, electric flux निकलता है, that is one upon epsilon naught times of Q. बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है, इसका स्टेटमेंट ये हो गया। अब इसको ड्राइव करने जा रहे हैं, ठीक है। तो इसको ड्राइव करने के पहले हमको वो जो क्लोज सरफेस है उसके बारे में बात करना पड़ेगा। उसके लिए आपको याद रखना पड़ेगा गॉसियन सरफेस क्या होता है। गॉसियन सरफेस क्या होता है, देखिए हमने एक चार्ज रख दिया, हमने कहा उससे आर डिस्टेंस पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड निकालिए इस, इस चार्ज की वजह से। अब इस चार्ज की वजह से आर डिस्टेंस यहां भी हो सकता है पॉइंट, यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, चारों तरफ हो सकता है। तो आर डिस्टेंस पे हम एक स्फीयर खींच दें तो वो पॉइंट उस स्फीयर के अंदर कहीं भी हो सकता है। तो that surface which I have drawn, that is hypothetical surface, एक काल्पनिक सरफेस है, हमने अपने मान लिया एक सरफेस यहां खींचा हुआ है, ठीक है। तो गॉसियन सरफेस क्या होता है, एक हाइपोथेटिकल सरफेस होता है जो किसी चार्ज को इनक्लोज करता है, यानी उसके अंदर एक चार्ज रखा होता है और ये सरफेस खींचा गया है, ये कोई शीट नहीं है, ये कोई इस प्रकार की एक शीट नहीं है जिसपे ये चार्ज रख दिया हमने, ना ना, बंद है ये, ये पूरा बॉक्स एक बंद है, उसके अंदर एक चार्ज रखा हुआ है। तो उन्होंने, ये होता है गॉसियन सरफेस। तो उन्होंने कहा कि अगर चार्ज इसके अंदर रखेंगे तो what flux will pass through this surface, that will be one upon epsilon naught times of the charge enclosed by the surface. अब हम इसको प्रूफ कैसे करेंगे? तो प्रूफ करने के लिए अलग-अलग सिस्टम अलग-अलग बुक्स बताती हैं, अलग-अलग सिस्टम अलग-अलग टीचर बताते हैं। एक्चुअली यहां एक दिक्कत आती है कि जब हम कोई उटपटांग टाइप का सरफेस बनाते हैं ना, तो उसमें हर एक पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड और Area vector के बीच एंगल चेंज होता है। तो अपने कन्वीनियंस के लिए हम एक ऐसा गॉसियन सरफेस लेंगे जहां पर एंगल बिटवीन इलेक्ट्रिक फील्ड और गॉसियन सरफेस के बीच में एक यूनिफॉर्म एंगल होना चाहिए, ठीक है। तो हम यहां एक स्फेरिकल सरफेस, गॉसियन सरफेस लेंगे, उटपटांग की भी हम लेके बताएंगे। तो इसका हम प्रूफ करने जा रहे हैं गॉसियन सरफेस, समझिएगा। Suppose charge plus Q is placed at the centre of a sphere. हमने गॉसियन सरफेस क्या माना है? एक स्फीयर माना है, जानबूझ के माना है, उटपटांग भी हो सकती है, फिलहाल स्फीयर हम मान के चल रहे हैं। और हमने कहा कि charge plus Q is placed at its centre at the point O, और यहां पर electric flux, भाई यहां से इलेक्ट्रिक लाइंस ऐसे गुजरेंगी, यहां भी आ जाएंगी, यहां भी जाएंगी, चारों तरफ जाएंगी। तो इसी फ्लक्स को हमको निकालना है। तरीका क्या होता है? We take a small surface area ds, एक स्मॉल सरफेस एरिया लिखा हमने, ये इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इस सरफेस के नॉर्मली बाहर की ओर होगा, और जो ये एरिया होगा ना वो भी इसी के पैरेलल होगा डीएस। तो ई और डीएस के बीच एंगल कितना होगा? 0 डिग्री। हमने कन्वीनियंस के लिए, अपनी सुविधा के लिए इस सरफेस को स्फेरिकल माना है। अभी हम सरफेस ऊटपटांग भी मानेंगे। तो हमने मान लिया कि let the charge plus Q is placed at the centre of this sphere, this sphere is called Gaussian surface. इसको हम क्या कहेंगे? गॉसियन सरफेस। तो electric flux through the small surface area, इस एरिया एलिमेंट से कितना फ्लक्स पास हो रहा है, electric flux passing through, passing through the small area element, इसको हम एरिया एलिमेंट कहते हैं, एरिया एलिमेंट डीएस। इस छोटे से सरफेस से कितना electric flux पास हो रहा है, तो उसको हमने क्या माना? डी फाई ई। क्या बताया फॉर्मूला? ई डॉट डीएस। अब ई और डीएस के बीच एंगल कितना है? ये तो हमने अपनी कन्वीनियंस से 0 डिग्री है चूंकि, तो E DS cos zero, cos zero की वैल्यू 1 होती है, तो ये हो गया ई डीएस। ये हो गया electric flux passing through this small surface element. अब हम निकालना चाहते हैं कि electric flux passing through the entire Gaussian surface, तो electric flux passing through the entire Gaussian surface, Gaussian surface. इसको हमने मान लिया फाई ई कितना होगा, जिसको क्या आप कहते हैं close integral E dot ds is equal to close integral E dot ds की वैल्यू आप क्या निकाल चुके हैं, E ds, E ds, E बाहर आ गया और हो गया क्लोज इंटीग्रल ds। ई क्या यहां पर है, ई है इलेक्ट्रिक फील्ड, किसकी वजह से, प्लस क्यू की वजह से, कितनी डिस्टेंस पे, आर डिस्टेंस पे। हमने मान लिया ये डिस्टेंस आपने आर मानी है। तो ई का फार्मूला क्या होता है, ई क्या होता है, one upon four pi epsilon naught into Q upon R square, पढ़ा है आपने। और डीएस क्या होगा, क्लोज इंटीग्रल है, इस पूरे स्फीयर का सरफेस एरिया कितना होगा, four pi R square, four pi R square. तो R square R square cancel out, four pi four pi cancel out, क्या हो गया क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट। तो क्या निकला, phi E is equal to Q upon epsilon naught. ये हो गया गॉसियन थ्योरम। गॉस की थ्योरम है, बड़ी इंपॉर्टेंट थ्योरम है बोर्ड के हिसाब से, बोर्ड की बड़ी चहीती थ्योरम मानी जाती है ये, ठीक है। अब जरा कुछ बातें इसमें कर लेते हैं। देखिए ये, ये फिर से बता दें आपको, ये जो गॉसियन सरफेस हमने माना है ये अपने कन्वीनियंस से हमने माना है। इसके बाद भी जो सरफेस हम मानेंगे वो कोशिश करेंगे सिमेट्रिकल हो, मतलब एंगल जो हो इलेक्ट्रिक फील्ड और, अ, सरफेस एरिया के बीच में वो कुछ हम निकाल सकें जिनकी वैल्यू हम नोन हो, अननोन वैल्यू उसमें ना हो। अब हम कुछ बातें इस पे करने जा रहे हैं, एक नोट देख लीजिएगा। नोट, पहली बात, अगर इस सरफेस के अंदर वैक्यूम ना होता, if there is any medium, if there is any medium inside this close surface, if there is any medium inside Gaussian surface, तो आप जानते हैं, आपने Coulomb's law में पढ़ा है कि जो एप्सिलॉन नॉट होता है वो होती है परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस।
और मीडियम के लिए क्या होता है, एप्सिलॉन। तो ये जो आपका फ्लक्स होगा, electric flux, जिसको कि आप close integral E dot D S बोल रहे हैं, that will be Q upon epsilon. ठीक है, अब चूंकि आप ये भी जानते हैं कि एप्सिलॉन की वैल्यू क्या होती है, के एप्सिलॉन नॉट, तो ये Q upon K epsilon naught होगी। पहली बात, अगर ऐसा दिया है तो, अगर आपसे डिस्कस करेंगे तब आप इसको लिखेंगे। हाँ, न्यूमेरिकल में हो सकता है कि उन्होंने कहा भाई Gauss Theorem अप्लाई करनी है न्यूमेरिकल में, और उन्होंने कहा there is a medium inside that, that Gaussian surface, तो आप ये इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि के क्या है, dielectric constant of the medium, वो वहां दिया होगा। ठीक है, अच्छा दूसरी बात, अगर मान लिया इस सरफेस के अंदर बहुत सारे चार्ज दिए होते, यहां प्लस प्लस क्यू होता, यहां प्लस प्लस थ्री क्यू होता, यहां पर प्लस प्लस सेवन क्यू होता, तो हम टोटल चार्ज यहां कंसिडर करते सात तीन दस ग्यारह, यहां पर हम इलेवन क्यू मान के चलते। ठीक है, चार्ज कहीं भी रखा हो, कहीं भी हो, ऐसा नहीं ये यहां पर है यहां आ जाए तो यहां, उससे कोई मतलब नहीं है। टोटल फ्लक्स कितने चार्ज की वजह से होगा, इलेवन क्यू की वजह से होगा। लेकिन अगर कहीं बाहर कोई चार्ज रखा हुआ है तो उससे कोई मतलब नहीं है। इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट करेगा, फ्लक्स ये बनाएगा, लेकिन वो इसके साथ लिंक नहीं होगा, उसका रीजन भी हम बता रहे हैं। तो ये आपका हो गया कि अगर बहुत सारे चार्जर रखे हुए हैं तो उनको आप उसका एल्जेब्रिक सम लेंगे। एल्जेब्रिक सम बोले तो अगर मान लिया यहां पर या, होता माइनस का थ्री क्यू, तो प्लस का सेवन, प्लस का वन, प्लस का एट, प्लस का एट और माइनस का थ्री, तो प्लस का फाइव क्यू यहां लेते हैं। ठीक है, तो ये आपका पहला नोट है Gauss Theorem का। जरा दूसरा नोट देखिएगा और उसको समझने की कोशिश भी करिएगा, प्रूफ नहीं करना है आपको, लेकिन Gauss Theorem प्रूफ करने के लिए जो हम दूसरा नोट लिखवा रहे हैं उसको लिखना जरूरी है। देखिए गॉस साहब ने कहा कि अगर मान लीजिए ये गॉसियन सरफेस है, फिलहाल स्फीयर हम मान रहे हैं तो स्फीयर ही मान रहे हैं यहां पर भी। उन्होंने कहा if charge is placed outside this surface तो टोटल फ्लक्स विल बी जीरो। यानी इफ चार्ज, जो हम चार्ज ले रहे हैं, is placed outside the surface, ये आउटसाइड द सरफेस है, the Gaussian surface, then total flux linked, flux linked will be zero. अब आप कहेंगे भाई क्यों जीरो होगा भाई, जरा समझिएगा। क्या ये इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं बनाएगा? बनाएगा। क्या वो इसके अंदर से नहीं जाएगा? जाएगा, तो भी काय को जीरो होगा। देखिए ध्यान से, यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे निकला, दो तरीके से आप समझ सकते हैं, यहां इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर गया और यहां से बाहर निकल आया। अगर अंदर जाने वाला माइनस, बाहर जाने वाला plus, net electric field zero हो गया। नहीं समझ में आई बात, लगता है जबरदस्ती बताई जा रही है, लग हमको भी रहा है। दूसरी तरीके समझिएगा, देखिए ऐसे ही बताया जाता है वैसे, फिर दूसरे तरीके समझिएगा, जरा समझिएगा। मैं इस इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में बात कर रहा हूं। जब मैं यहां से एंट्री कराऊंगा इस पहले सरफेस से, जरा इस सरफेस को देखिएगा, इस सरफेस का जो एरिया एलिमेंट है वो किधर की तरफ है। हमने अभी बताया कि एरिया जो वेक्टर होता है that is normal to the surface directed outward direction, तो ये बाहर की तरफ नहीं होगा, ऐसे होगा डी एस वन। तो इस सरफेस का जो एंगल होगा that will be theta one, जो कि 90 से बड़ा होगा, यानी ये एंगल आपका कैसा होगा, ये एंगल आपका ऑब्ट्यूज होगा, नहीं होगा, अधिक कोण होगा। तो इस सरफेस से जो फ्लक्स निकलेगा वो जो आप ई डॉट डी एस कहते हो, डी फाइव वन मान लीजिए, तो वो E D S cos theta जब लिखोगे तो ये वैल्यू निगेटिव आएगी, नहीं आएगी, क्योंकि यहां पर थीटा आपका 90 से बड़ा है। जब मैं इस सरफेस के बारे में बात करूंगा सेकेंड सरफेस में, तो इसमें जो एरिया एलिमेंट आप लिखेंगे डी एस टू, ये जो थीटा होगा वो अल्टीमेटली एक्यूट होगा, नहीं होगा। तो सेकेंड सरफेस से जो फ्लक्स पास होगा वो होगा जो ई डॉट डी एस, तो यहां जो वैल्यू निकलेगी E D S cos theta, इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो पॉजिटिव आएगी वैल्यू। तो जब नेट electric flux निकालोगे तो जीरो निकलेगा। अब आप कहेंगे वाह भैया अच्छा कैलकुलेट कर रहे हो, ये एरिया बड़ी दिख रही है, ये एरिया छोटी दिख रही है, बता रहे हो जीरो होगा। अरे सुनिएगा ध्यान से, ये आधा स्फीयर इधर है, आधा स्फीयर उधर है, आधे की एरिया इधर की तरफ आएगी, आधे की एरिया उधर की तरफ जाएगी, area vector, आधे का area vector obtuse angle बनाएगा, आधे का area vector acute angle बनाएगा, तो आधा फ्लक्स नेगेटिव होगा, आधा फ्लक्स पॉजिटिव होगा। तो बात तो हो गई जीरो की, नहीं हो गई वो, मतलब एग्जाम्पल में हमने दो ले लिए केवल, समझ आई बात नहीं आई है। तो टोटल फ्लक्स विल बी जीरो। तभी मैं कह रहा था अंदर जाने वाला फ्लक्स निगेटिव, बाहर जाने वाला electric flux positive, total flux zero. ये बात समझ में नहीं आ रही थी, अब ये बात तो समझ में आ गई। तो आपको ये प्रूफ नहीं करना है, लेकिन आपको जब Gauss Theorem प्रूफ करनी है तो आप थोड़ा सा लिख देना है कि if charge is placed outside the Gaussian surface then total flux passing through the Gaussian surface will be zero. There is no need to prove it. Okay, तो ये Gauss Theorem हमने बताई।
अब मैं जानबूझ के बताना जा, बताने जा रहा हूं कि अगर हम गॉसियन सरफेस इर्रेगुलर लेते हैं तो क्या होगा। भाई आप कहेंगे हमने जिस बुक्स में पढ़ा है वो तो इर्रेगुलर शेप बनी हुई है, उसमें आप दूसरी तरीके से प्रूफ दिया हुआ है, आपने स्फेरिकल मान लिया, टीचर ने जो हमारे पढ़ाया उन्होंने कहा जो बुक में लिखा वही पढ़ोगे तो हम नंबर देंगे। जरा समझिएगा। अब एक और नोट लिख लीजिएगा, if Gaussian surface where the charge is placed is irregular in shape, अगर मान लिया इफ गॉसियन, एक स्पेशल केस हम प्रूफ करा रहे हैं, आपको करना नहीं है स्पेशल केस, अगर आपकी बुक में इरेगुलर शेप में प्रूफ किया गया है तो आप इरेगुलर शेप ले सकते हैं। देखिए ध्यान से, <coughs> if Gaussian surface is irregular, हमने जो इरेगुलर बनाई है ना वो हमने अपनी थोड़ी सी सहूलियत की वजह से बनाई है, ठीक है। देखो हमने कहा ये गॉसियन सरफेस है, ये भयंकर इरेगुलर है, ठीक है, और यहां पर कहीं पर ओ पॉइंट पे प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है, ये इसका नाम हमने दे दिया है ए, इसका पूरा एरिया ए है। हाँ ये जरूर है कि कोई भी वो बात बताते हैं, छोड़िए। अब हमने क्या किया, यहां पर ये एक छोटा सा एरिया एलिमेंट लिया, ठीक है, I have taken a very small area element, और ये एरिया एलिमेंट इस पॉइंट पे जो एंगल थोड़ा बड़ा कर दीजिए, वरना डायग्राम बहुत छोटा बनेगा तो देखने में अजीब लगेगा, और थोड़ा ज्यादा इरेगुलर हो गया है, थोड़ा बहुत सीधा कर दो। ये plus Q charge O point पे था, कहीं भी रखा हुआ है। हमने यहां पर एक सरफेस एरिया लिया डीएस, ठीक है। ये जो एरिया है इस पॉइंट पे कुछ एंगल सबटेंड करेगा, जिसको कि हम क्या कहेंगे, डी ओमेगा, solid angle पढ़ाया हमने, इसके पहले आप देख लेंगे उसमें। और ये है इलेक्ट्रिक फील्ड ई, ठीक, और इसका जो एरिया एलिमेंट है वो डीएस है, और हमने माना इसके बीच एंगल कितना है, थीटा। और ये जो सरफेस लिया है ओ पॉइंट से वो कितनी डिस्टेंस पे लिया है, आर डिस्टेंस पे। डायग्राम तो क्लियर हो गया। ये इरेगुलर इन शेप लिया है, इसका कोई शेप कंफर्म नहीं है क्या है, ठीक है। तो electric flux, पहले जो डायग्राम बनाया उसके बारे में थोड़ा सा लिखेंगे। Electric flux passing through the small area element, small area element, इस स्मॉल एरिया एलिमेंट से कितना फ्लक्स पास हो रहा है इसको निकालते हैं। देखिए डी फाई ई क्या फॉर्मूला होता है, प्रोसेस वही चलेगा, ई डॉट डी एस, यानी E D S cos theta. ये आपका electric flux निकला है इस स्मॉल एरिया एलिमेंट से निकलने वाला। थीटा नोन नहीं है, हमने अपने आप माना है। और ये जो सरफेस है ये यहां पर d omega solid angle subtend करता है, ठीक है। solid angle हम बता चुके हैं आपको। तो जब निकालेंगे electric flux या total electric flux passing through the entire Gaussian surface, मैं गॉसियन सरफेस को जीएस लिख रहा हूं, तो टोटल जब फ्लक्स निकालेंगे तो इसको क्लोज इंटीग्रल कर देंगे E डॉट ds को, जो कि फॉर्मूला भी बताया, हमने बताया है। यानी ये हो जाएगा close integral E ds cos theta. E क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड है। कहां पे है? जहां पे सरफेस है। कितनी दूरी पे है? आर दूरी पे है। किसकी वजह से है? क्यू की वजह से है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला क्या होता है, रख दीजिए उठा करके। तो phi E is equal to close integral, E का मान क्या हो गया, one upon four pi epsilon naught Q upon R square, ये ds है इंटू कॉस थीटा है। जरा समझिएगा, one upon four pi epsilon naught और क्यू बाहर कर दो, क्लोज इंटीग्रल, ये आएगा ds cos theta upon R square. इसके पहले वाले वीडियो में आपने देखा है कि ये डी ओमेगा होता है। हमने बताया था अगर कोई सरफेस इस प्रकार से किसी पॉइंट के नॉर्मली रखा हुआ है तो ये डी ओमेगा जो होता है वो उसका एरिया अगर ds है, ये आर है, तो ds अपान आर स्क्वायर होता है। लेकिन अगर ये सरफेस थीटा एंगल से घुमा दिया जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, ds cos theta. इसको डिराइव किया है हमने, ठीक है। तो ये क्या हो गया, डी ओमेगा। तो one upon four pi epsilon naught Q, ये हो जाएगा क्लोज इंटीग्रल डी ओमेगा। और टोटल सरफेस का डी ओमेगा क्या होता है, फोर पाई। तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q, ये हो जाएगा फोर पाई। तो इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे तो क्या आएगा, फोर पाई कट जाएगा, क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट. यही तो प्रूव करना है। तो अगर आपकी बुक में आपने कभी ऐसे इरेगुलर शेप में पढ़ा हो और टीचर ये ना माने कि नहीं आप रेगुलर शेप नहीं बना सकते यहाँ पर, तो आप इस मेथड से कर सकते हैं, but that is not wrong, वो गलत नहीं है। वैसे अच्छी बात है कि आप रेगुलर शेप बनाएं, लेकिन अब आप कहेंगे हम क्यों बनाएं भाई, अपने कन्वीनियंस के लिए, तो ये एक मेथड आपका हो गया, ठीक है। अब जरा देखिए Gauss Theorem से Coulomb's law को हम प्रूव करने जा रहे हैं। अच्छा, Gauss Theorem का आप हम जब अप्लाई करेंगे तो हम करेंगे कैसे, देखिए कोई भी सरफेस दिया होगा, ठीक है, उसके छोटे से स्मॉल एरिया एलिमेंट से हम फ्लक्स निकालेंगे ई डॉट डी एस, फिर उसको इंटीग्रेट कर देंगे, टोटल फ्लक्स निकल आएगा।
इसके बाद हम कहेंगे गॉस साहब क्या कह रहे हैं कि टोटल फ्लक्स क्या होना चाहिए, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो अपने फ्लक्स को और गॉस के फ्लक्स को बराबर कर देंगे, अपने आप उस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकल आएगा। सभी जितने भी प्रूफ है सब में यही प्रोसेस अप्लाई करना है। अब हम बात करने जा रहे हैं Coulomb's law from Gauss law. Coulomb के नियम से, सॉरी गॉस के नियम से कूलॉम के नियम को हम प्रूफ करने जा रहे हैं, ठीक है। फिलहाल डायग्राम हटाइए। Deduce Coulomb's law, Coulomb's law by Gauss law. Coulomb के नियम को गॉस के नियम से प्रूफ करिए। देखिए ध्यान से, कूलॉम का नियम क्या कहता है कि कोई भी चार्ज पार्टिकल, अगर दो चार्ज स्टेशनरी चार्ज कुछ दूरी पर रखे होते हैं तो उनके बीच एक फोर्स काम करता है जिसकी वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. यही प्रूफ करना है। देखिए ध्यान से, suppose a charge plus Q is placed at the point O and we draw a Gaussian sphere. अब भाई हम सिमेट्रिकल बनाएंगे, थीटा का लफड़ा बहुत रहता है। We draw a Gaussian sphere, ये गॉसियन सरफेस है, स्फीयर ना कहिए, गॉसियन सरफेस है। तो गॉसियन सरफेस का हमने एक छोटा सा एरिया एलिमेंट लिया, ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है, और, और थोड़ा बड़ा कर दीजिए, इलेक्ट्रिक फील्ड है और एरिया एलिमेंट भी इधर ही होगा। इसका एरिया कितना है, डीएस है, ठीक है। तो हमने मान लिया कि let plus Q is placed at the centre of Gaussian surface. और वो कैसा हमने बनाया है, स्फेरिकल सरफेस बनाया है, जानबूझ के बनाया है जिससे कि हमको इसकी वैल्यू निकालने में दिक्कत ना हो। तो हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना चाहते हैं, ठीक है। तो electric flux through the small area element, small area element DS, इस एलिमेंट जो हमने माना है डीएस, इससे electric flux कितना पास होगा? तो आप कहेंगे भाई डी फाई ई होता है और फॉर्मूला होता है ई डॉट डीएस, और ई और डीएस के बीच एंगल कितना होता है, जीरो डिग्री। तो ये हो गया आपका E DS cos zero is equal to E DS. ये हो गया flux through the small area element, ठीक है। जब इंटायर सरफेस से निकालेंगे electric flux through the entire Gaussian surface, entire Gaussian surface. तो क्या करेंगे, इसको इंटीग्रेट कर देंगे, कर दीजिए इंटीग्रेट। तो phi E is equal to close integral E dot ds, यानी close integral E ds, E बाहर हो गया और ds क्या हो गया, फोर पाई आर स्क्वायर। तो ये आपका electric flux निकला आपके कैलकुलेशन के हिसाब से। गॉस साहब क्या कहते हैं, अकॉर्डिंग टू Gauss law, ये हमने अपने कैलकुलेशन से निकाला, ठीक है। According to Gauss theorem, Gauss theorem क्या कहती है वो, वो कहती है जो फ्लक्स होगा ना वो one upon epsilon times of Q. हमने निकाला है ये और इन्होंने निकाला है ये, दोनों को इक्वेट कर दो, equating equation 1 and 2। तो E into four pi R square is equal to Q upon epsilon naught. तो ई की वैल्यू क्या होगी, one upon four pi epsilon naught Q upon R square. ये हमने electric field due to a point charge proof किया है, लेकिन हमने यहाँ Gauss Theorem से प्रूफ किया है, ठीक है। अब जरा देखिए, अब हम क्या करेंगे, इस पॉइंट पर एक टेस्ट चार्ज क्यू नॉट रख देंगे डीएस पर, ठीक है। Let, let a charge Q naught is placed at ds. अब ds एक्चुअली है कहां, इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर। तो इस क्यू नॉट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से एक फोर्स लगेगा, तो the force experienced, the force experienced by Q naught, F बराबर क्या होगा, Q naught into E, E का मान रख दो तो आएगा one upon four pi epsilon naught Q, Q naught upon R square. आपको कुछ दिखा, हमने यहां क्या कहा था, putting the value of Q naught, sorry putting the value of E, इसको रब कर दो, by putting the value of E. ये क्या है, it's Coulomb's law, it's Coulomb's law. अगर आपसे कहें, आपसे कहा जाएगा प्रूफ Coulomb's law, तो Coulomb's law कहां से प्रूफ होता है? गॉसियन सरफेस से होता है, Gauss law से होता है। या आपसे कहें कि verify Coulomb's law with the help of Gauss theorem, तो this is the way to prove it. इस प्रकार से Gauss Theorem अपने आप कर लेंगे, सॉरी हमने बता दिया, आप क्यों कर लेंगे, इसको कर लीजिएगा। इसके बाद बात होगी कि इसके एप्लीकेशन क्या है, और टफ नहीं है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। आप ई डॉट डी एस से पहले एक छोटा सा सरफेस लेंगे, ई डॉट डी एस से अपना फ्लक्स निकालेंगे, फिर उसका टोटल इंटीग्रेट कर देंगे, टोटल फ्लक्स निकालेंगे, फिर कहेंगे भाई मेरे हिसाब से ये वैल्यू निकली। Coulomb's law कहता है क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, दोनों को इक्वेट कर देंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकल, निकल आएगी। वही सब भी करना है। Okay, thank you. In, in next video next thing. Okay.